ओम नारायण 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 नारायण। सब मित्रों को राम राम, सबका स्वागत है दोस्तों। कैसे हैं आप सब? तो दोस्तों पाँच दिन पहले यानी तेरह सितंबर शुक्रवार को Netflix पर Sector 36 ये एक नई Hindi crime thriller film release हुई है। Vikrant Massey और Deepak Dobriyal इसमें मुख्य भूमिका में है। फिल्म मात्र दो घंटे की है। 2006 के नोएडा सीरियल मर्डर्स केस पर यह फिल्म आधारित है या उससे इस फिल्म की कहानी प्रेरित है, ऐसा बताया गया है। मुझे पर्सनली उस केस के बारे में कुछ भी नहीं पता है, क्योंकि जब 2006 में ये घटना हुई थी तब मैं घर पर भी नहीं था, आश्रम में था, और उसके बाद भी कभी भी मैंने इसकी इसके केस के बारे में कभी कुछ ऐसा पढ़ा नहीं है। तो बस फिल्म के बारे में अभी हम यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं। देखिए, सीरियल किलर्स के ऊपर आधारित फिल्मों की कंटेंट की अगर हम बात करें तो भारत में तो बहुत ही नगण्य ऐसा कंटेंट देखने को मिलेगा, क्योंकि ऐसी कोई अधिक घटनाएं भारत में हमें देखने को भी नहीं मिलती है। परंतु हॉलीवुड में अगर आप देखेंगे तो लाइन से ऐसी फिल्में आपको देखने को मिल जाएंगी, लाइन से, एक नहीं, दस नहीं, पचासों या शायद शायद सैकड़ों ऐसी फिल्में, फिल्म सीरीज बनी हुई, केवल फिल्में नहीं, पचासों फिल्म सीरीज आपको मिल जाएंगी। कोई स्लैशर फिल्म है, कोई हॉरर फिल्म है, कोई साइकोलॉजिकल थ्रिलर फिल्म है, कोई क्राइम थ्रिलर है, कोई इन्वेस्टिगेशन ड्रामा है, ढेर सारी ऐसी फिल्में हैं। जैसे कि माइंड हंटर्स का आप उदाहरण ले लीजिए, उसमें ऐसे कई सारे सीरियल किलर्स के केसेस को स्टडी किया गया है, इन्वेस्टिगेट किया गया है। या फिर अभी दो वर्ष पहले हमने डामर का, Dahmer monster, the Jeffrey Dahmer story, इस सीरीज़ का Review किया था हमने। अगर नहीं देखा है माइंड हंटर्स और डामर का हमारा Review, तो इन दोनों ही रिव्यूज़ को मैं स्ट्रांगली सजेस्ट करूंगा आपको, इन दोनों ही हमारे रिव्यूज़ को आप अवश्य अवश्य देखना। बहुत सारी विस्तार से हमने वहाँ पर बातें चर्चा की हुई है। तो माइंड हंटर्स या फिर डामर का तो मैंने अभी ऐसे ही उदाहरण दिया। इसके अलावा भी आपको बहुत सारी स्लैशर फिल्में मिल जाएंगी, फिल्म सीरीज, हॉरर फिल्में वगैरह, हैलोवीन हो, स्क्रीम हो, या बहुत सारी यार ऐसी सीरीज बनी हुई है। क्योंकि इसके पीछे का रीज़न ये है कि सत्तर, अस्सी, नब्बे के दशक में अमेरिका में बहुत सारे ऐसे सीरियल किलिंग की घटनाएं हुई है, बहुत सारी। उनमें से कुछ को केवल माइंड हंटर्स में स्टडी किया गया है। और इवन अभी भी केवल सत्तर, अस्सी, नब्बे के दशक की बात नहीं, अभी भी आप देख लीजिए ऐसी घटनाएं होती है। और विशेषतः आज के समय में तो शूट आउट की घटनाएं ज़्यादा होती है। कोई बच्चा गन उठा करके लेकर के आ जाता है स्कूल में, अंधाधुंध गोलीबारी कर देता है, कई बच्चे, टीचर वगैरह की मृत्यु हो जाती है। और हर वर्ष ऐसे सैकड़ों लोगों की मृत्यु होती है अंधाधुंध गोलीबारी में, सैकड़ों हर वर्ष। आ, तो और इसके पीछे का सबसे मुख्य रीज़न अगर हम देखें ना तो कि वहाँ पर टूटे हुए परिवार, बच्चे एक बहुत ही अस्थिर वातावरण में बड़े होते हैं। अधिकतर बच्चे सिंगल पेरेंट्स के साथ में बड़े होंगे, पिता किसी और के साथ में, माँ किसी और के साथ में। बहुत कम बच्चे ऐसे होते हैं जो एक जुड़े हुए परिवार में बड़े होते हैं। सिंगल पेरेंट्स के साथ में कुछ बच्चे बड़े होते हैं तो कुछ कॉन्वेंट में बड़े होते हैं, बाद में उनको फॉस्टर पेरेंट्स के साथ में भेज दिया जाता है। और अधिकतर फॉस्टर पेरेंट्स के साथ में बड़े होने वाले जो बच्चे हैं वो सेक्सुअल अब्यूज़ के शिकार ही पाए जाते हैं, अधिकतर बच्चे, हाँ अधिकतर।
और बाकी बहुत सारे बच्चे रिहैब सेंटर में ड्रग्स वगैरह का शिकार, तो ये तो एक कारण है ही। उसके साथ में ही जो वहाँ की लाइफस्टाइल है या जो पश्चिमी मनोविज्ञान है, बस भौतिक सुख के पीछे भागना, मन को कंट्रोल नहीं करना, मन पर कभी लगाम नहीं लगाना, नहीं नहीं भाई मन को रोकना नहीं चाहिए, नहीं नहीं भाई इच्छाओं को रोकना नहीं चाहिए, जो मन में आए वो करो। और जब व्यक्ति देखता है कि यार फिर मेरे मन के अनुसार नहीं हो रहा, सामने वाला तो देखो ये कर रहा है वो कर रहा है, वो तो इतना खुश है यार, उसके पास तो इतनी बातें हैं, ये है वो है, मेरे पास तो कुछ नहीं है, तो एक ईर्ष्या, द्वेष और मानसिक रूप से अस्थिरता भी, उसी अनस्टेबल वातावरण में बड़े होना, मानसिक रूप से भी अस्थिर, और फिर डिप्रेशन, एंग्जाइटी, भय, शोक, चिंता, ईर्ष्या, द्वेष, इन सब बातों के कारण फिर बहुत सारे लोग हैं जो उस अस्थिरता में गलत निर्णय ले लेते हैं। और आप देख लीजिए माइंड हंटर्स को भी अगर आप स्टडी करेंगे ना, उसमें से अधिकतर जो सीरियल किलर्स है, वो सीरीज़ अगर आप देखेंगे, स्टडी मैंने गलत कहा, वो सीरीज़ आप देख लेना, उसमें जिन जिन केसेस को स्टडी किया गया है, अधिकतर सीरियल किलर्स वियर्ड, विकृत सेक्सुअल फैंटेसीज के शिकार रहे हैं। हाँ, विकृत सेक्सुअल फैंटेसीज, जिन सेक्सुअल फैंटेसीज को वोक और लिबरल्स आजकल अपनी फिल्मों के या वेब सीरीज़ के माध्यम से प्रमोट कर रहे हैं। <laughs> इवन भारत में भी आप देख लीजिए, उन्हीं प्रकार की वियर्ड सेक्सुअल फैंटेसीज को नॉर्मलाइज करने का प्रयास किया जा रहा है। शायद भारत के वोक और लिबरल्स इस बात से परेशान होंगे कि भाई भारत में इतनी मानसिक रूप से अस्थिर लोग क्यों नहीं हैं, जुड़े हुए परिवार क्यों नहीं हैं, परिवार टूट क्यों नहीं रहे, हाँ लोग जुड़े हुए परिवारों के साथ में कैसे लोग बड़े हुए रहे, बच्चे बड़े हो रहे हैं। नहीं नहीं, अनस्टेबल टूटे हुए परिवार होने चाहिए। आप देख लीजिए अमेरिका की जनसंख्या भारत की अपेक्षा कई गुना कम है, परंतु वहाँ पर सीरियल किलिंग या गोलीबारी, शूटआउट वगैरह ये घटनाएं भारत की अपेक्षा सैकड़ों गुना ज़्यादा है। और भारत की जनसंख्या अमेरिका की अपेक्षा कई गुना कम है, 140 करोड़ से भी अधिक जनसंख्या, परंतु ऐसी घटनाएं आपको नगण्य देखने को मिलेंगी। हाँ, तो एक जीवन की तरफ देखने का दृष्टिकोण, बचपन से ही हम सत्संग में जाते हैं, माता पिता का अनुशासन, मातृदेवो भव पितृदेवो भव, एक पिता अपना कर्तव्य, माँ अपना कर्तव्य समझती है। सबकी बात नहीं कर रहा, बहुत सारे लोग आज आप भारत में भी उसी वेस्टर्न लाइफस्टाइल को आ, उसके अनुसार जीने का प्रयास करते हैं, वो उनको कूल लगता है। वो कितना अपना ही नुकसान कर रहे हैं, आने वाली जनरेशन्स का नुकसान कर रहे हैं, उनको नहीं पता, वो एक अलग बात है। परंतु आज भी अधिकतर ट्रेडिशनल फैमिलीज, मध्यम वर्गीय या इवन गरीब या अमीर की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, बहुत सारे लोग आज भी अपने कल्चर रूट्स के साथ में जुड़े हुए हैं। चलो वो एक ये ये मैंने क्यों बताया, क्योंकि अभी सीरियल किलर्स के ऊपर आधारित <laughs> कंटेंट की हम बात कर रहे हैं, तो इस कारण से मैंने ये चर्चा की। अभी Sector 36 की अगर हम बात करें तो देखिए, इसके बारे में जितने में कुछ वैसे ऊपर ऊपर कुछ रिव्यूज़ वगैरह मेरे सामने आए थे या कुछ आर्टिकल्स वगैरह भी मेरे सामने आए, तो बड़ी बड़ी ऐसी ऊपर बातें पढ़ने को मिली मिलेगी या मिली कि भाई बहुत डिस्टर्बिंग है, फेंट हार्टेड लोगों के लिए नहीं है, कमज़ोर दिल वाले लोगों के लिए नहीं है, और वो क्या send shivers down your spine, आपकी रीढ़ की हड्डी में ऐसे सिहरन दौड़ पड़ेगी, इस प्रकार की बातें मेरे पढ़ने में आई। हालांकि पूरी फिल्म देखने के बाद भी मुझे ऐसी फिल्म में कुछ बहुत ऐसे डिस्टर्बिंग बातें उन्होंने दिखा दी हो, ऐसा मुझे कम से कम भाई देखने में नहीं आया। हाँ, जिन्होंने कभी कुछ देखा ही नहीं है, हो सकता है कि उन्हें फिल्म डिस्टर्बिंग लगी होगी शायद, पर मुझे पर्सनली ऐसा कुछ नहीं दिखा फिल्म में। या इवन मैं तो कहूँगा कि जिन्होंने कुछ नहीं भी देखा है ना, उनके लिए भी कुछ बहुत ज़्यादा ऐसा डिस्टर्बिंग बात उन्होंने दिखा दी हुई है, मुझे तो कम से कम नहीं दिखा भाई। अब टॉयलेट में खून बह रहा है ना, और पीछे से वो जो धारदार हथियार से जैसे किसी का शरीर के अंग काटे जा रहे हैं, वो केवल आवाज़ बैकग्राउंड में उन्होंने डाल दिया है। अब इससे ही किसी को आ, कोई कांपने लग जाए या पता नहीं, वो अगर किसी को डिस्टर्बिंग लगता है तो अलग बात है। बाकी Vikrant Massey का भी जो कैरेक्टर है उसको जो उन्होंने जिस प्रकार से साइको दिखाने का प्रयास किया है, मैं सच कह रहा हूँ, Vikrant Massey का परफॉर्मेंस इतना ज़्यादा ख़राब था फिल्म में, इतना ख़राब था कि वो लिटरली जैसे हड़बड़ा रहे हो एक्टिंग के समय, या वो ज़बरदस्ती अपने आप को साइको किलर दिखाने का प्रयास कर रहे हो, ऐसा ही हर समय आपको लगेगा। जब भी Vikrant Massey को आप स्क्रीन पर देखेंगे हर समय आपको यही लगेगा। पर पर Deepak Dobriyal का परफॉर्मेंस फिल्म में उतना ही ज़्यादा बढ़िया था, मतलब शत प्रतिशत हंड्रेड परसेंट उन्होंने अपना दिया हुआ है। इतना ज़्यादा बढ़िया Deepak Dobriyal का परफॉर्मेंस था फिल्म में, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस। फिल्म के एंडिंग में एक जो पुलिस स्टेशन में जांच वाला जो सीन है उसके बारे में आपने चर्चा सुनी भी होगी। सीरियल किलर और पुलिस ऑफिसर यानी Deepak Dobriyal का पात्र दोनों एक दूसरे के सामने बैठे हुए हैं, और Vikrant Massey का पात्र उसने जो कुछ भी हत्या वगैरह की हुई है, जो जो भी उसने किया हुआ है, वो बिल्कुल ही जैसे हंसते खेलते हुए, कुछ उसको फ़र्क ही नहीं पड़ा, कोई वैसे जिसके जैसे उसके लिए कोई वो बड़ी बात नहीं हो, इस प्रकार से वो उन सारी घटनाओं का वर्णन करता है। उस समय Vikrant Massey का तो परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा हमें ख़राब लगता है, परंतु उसी समय आप Deepak Dobriyal के पात्र की तरफ देखिए, उनकी आंखें बोल रही होती है उस समय, वो किस प्रकार से अंदर से उनके अंदर गुस्सा है, क्रोध है, घिन आ रही है उन्हें उस व्यक्ति से, सीरियल किलर से, वो केवल आंखों से हम उतना फील कर पाते हैं। पर उसी समय सामने Vikrant Massey का परफॉर्मेंस इतना ज़्यादा ख़राब होता है कि फिर एकदम से उस सीन में हम क्या फील करें वो समझ में नहीं आता। हम यही विचार करते रहते हैं <laughs> दोनों बिल्कुल अपोजिट परफॉर्मेंसेस जब हम देख रहे होते हैं। इसके अलावा जो पूरी ये केस है ना, उसको इतना एक बिल्कुल फ्लैट स्टोरी टेलिंग हम कह सकते हैं। शुरुआत में ही Vikrant Massey के पात्र को हत्या करते हुए दिखाया है, उसके बाद भी एक दो बच, वो हत्या वो कर रहा है, पकड़ रहा है, ये वो दिखा रहे हैं। उसके तुरंत बाद में फिर इंस्पेक्टर रामचरण पांडे, Deepak Dobriyal का जो कैरेक्टर है उसको वो इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। धार्मिक उसे दिखाया है, पूजा पाठ वगैरह कर रहा है। अपने पिता के बारे में वो शुरुआत में बताता है कि मेरे पिता न्यूटन में बड़ा विश्वास रखते थे। साथ में वो ये भी बताता है कि न्यूटन ने जो सिद्धांत बताया वो हमारे शास्त्रों में उससे भी पहले बताया हुआ है। ये सब बातें वो कहता है। उसके तुरंत बाद वो दिखा रहे हैं कि ये जो पुलिस इंस्पेक्टर है रामचरण पांडे, वो बहुत ही भ्रष्ट है, करप्ट है और कोई केस दर्ज करने के लिए पुलिस स्टेशन में आता है तो वो केस तक दर्ज नहीं कर रहे हैं। इसके बाद में एक रामलीला का सीन दिखाया है, पुलिस डिपार्टमेंट के लोग वहाँ पर रामलीला में परफॉर्म करने के लिए जाते हैं और उस सीन को, जैसे कि Bollywood की हमेशा से आदत रही है, रामलीला के ज़बरदस्ती मजाक उड़ाएंगे। और आप देख लीजिए रामलीला का सीन इतना इतना मुंह से गंदा शब्द में बोलना नहीं चाहता, पर बहुत ही अपमानजनक तरीके से उन्होंने उस सीन को प्रस्तुत किया है। और वहाँ पर फिर जो Deepak Dobriyal का कैरेक्टर है रामचरण पांडे इंस्पेक्टर, रावण की भूमिका में है, वो अपना फ्रस्ट्रेशन वहाँ पर निकाल रहा है कि भाई पुलिस डिपार्टमेंट को फंड्स नहीं मिलते, थोड़े बहुत मिलते हैं, इतना लोड है हमारे ऊपर, इतने केसेस है वगैरह वगैरह, ये सब वो बोल रहा है। उसके तुरंत बाद में जब उसकी बेटी को वो सीरियल किलर पकड़ कर ले जा रहा होता है, जब वो ये बात देखता है तो उसके बाद वो एकदम से उसका मन परिवर्तन हो जाता है और फिर वो इस केस को इन्वेस्टिगेट करने लगता है। ठीक है, उस पात्र में आपको मन परिवर्तन होना ये भी अगर दिखाना हो तो भी उस कैरेक्टर को प्रेजेंट करने का जो तरीका था ना, बहुत ही ज़्यादा घटिया था। आप उस पात्र को देखकर ही आपको बिल्कुल ही इंटरेस्ट ही मर जाएगा, यार नहीं देखना यार। मतलब Bollywood वालों ने मास्टरी कर ली है बिल्कुल ही अनइंटरेस्टिंग और अनलाइकेबल ऐसे कैरेक्टर्स लिखने में। इनसे कुछ ऐसा बहुत मतलब कुछ बहुत डिस्टर्बिंग या कुछ कुछ बहुत अलग उन्होंने दिखा दिया हो ये तो होगा नहीं, परंतु बस इनकी जो पपेट मीडिया, पपेट क्रिटिक्स वगैरह है वो लिख देंगे कि भाई बहुत डिस्टर्बिंग है, फेंट हार्टेड लोगों के लिए नहीं है, send shivers down your spine वगैरह इस प्रकार की बातें कुछ लिख देंगे और ये उसी में खुश हो जाते हैं, बस हो गया इसी में। भाई आप देख लीजिए, बहुत सारी कोरियन फिल्में आप विशेषतः देख लीजिए, ऐसे सीरियल किलर्स के ऊपर आधारित ढेर सारा कोरियन कंटेंट आपको देखने को मिल जाएगा। एक्सट्रीम वायलेंस देखने को मिलेगा आपको वहाँ पर, एक्सट्रीम वायलेंस। हाँ, आप पर आप वहाँ पर स्टोरी टेलिंग देखिए, केवल वायलेंस नहीं दिखा रहे वो, स्टोरी टेलिंग आप देखिए। जो पुलिस ऑफिसर भी होगा, वो जो इन्वेस्टिगेशन भी दिखाया जाएगा, वो कैरेक्टर्स इतने इंटरेस्टिंग लगते हैं, इतने लाइकेबल लगते हैं कि हम तुरंत तुरंत उनके साथ में कनेक्ट हो जाते हैं। हाँ, तुरंत हम उनके साथ में जुड़ पाते हैं, क्योंकि कुछ ना कुछ वो उन पात्रों में कुछ उन वो निष्ठा होगी अपने कर्तव्य के प्रति, अपने काम के प्रति, या कुछ उनको करप्ट भी दिखाया जाएगा तो हम उन पात्रों को उनके साथ में जुड़ पाते हैं, पसंद कर पाते हैं। यहाँ पर ये लोग इतने कुछ अपने आप को पता नहीं कौन से बहुत इंटेलेक्चुअल समझते हैं और इतना अपने आप को कूल दिखाने के लिए ज़बरदस्ती बहुत डिप्रेसिंग डार्क टोन दे देंगे फिल्म को, ज़बरदस्ती कुछ आर्ट हाउस टाइप बनाने का प्रयास करेंगे। क्रिएटिविटी तो कुछ है नहीं, बहुत ही flat story telling. Serial killer है वो मार रहा है, पुलिस ऑफिसर है वो करप्ट है, वो बदल गया और वो फिर उसकी बेटी को पकड़ के ले जा रहा था, फिर वो ढूंढ रहा है, तुरंत उसको मिल भी जाता है और फिर सामने बैठ करके वो इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं और पुलिस डिपार्टमेंट का थोड़ा सा करप्शन वगैरह दिखा दिया, हो गया। कोई इमोशंस नहीं, कोई कैरेक्टर डेवलपमेंट नहीं, कोई उन कैरेक्टर्स के साथ हमें जुड़ने की इच्छा ही नहीं होती, कुछ भी ऐसा इंटरेस्टिंग या क्रिएटिव वो करने का प्रयास नहीं कर रहे हैं। जस्ट बस अपने आप को इंटेलेक्चुअल दिखाने के लिए थोड़ा डार्क और डिप्रेसिंग टोन डाल दिया और फिर इनकी पपेट मीडिया, पपेट क्रिटिक्स थोड़ी बहुत कुछ बातें लिख देंगी, डिस्टर्बिंग, फेंट हार्टेड लोगों के लिए नहीं है, और इसी में ये लोग खुश हो जाते हैं। कुछ भी अलग भी करने का प्रयास नहीं। भाई सीरियल किलर्स पर भी बना रहे हो तो कुछ तो अलग करो यार, कुछ तो क्रिएटिविटी तो दिखाओ कम से कम स्टोरी टेलिंग में। हाँ, जैसे कि बजट की बहुत कमी हो और जितना हो सके कम से कम बजट में उन्हें ये फिल्म पूरी करनी थी, ऐसा ही इस फिल्म को देख करके आपको सीरियसली यही लगेगा आपको फिल्म देख करके। इन्हें लगा कि भाई थोड़ा सा ऐसा घिन आनी चाहिए, घिनौना लगना चाहिए, तो चलो टॉयलेट में जो बहुत गंदा सा है उसमें खून बहते हुए दिखा देंगे और पीछे से ऐसा कुछ वो काट रहा है या आवाज़ डाल देंगे, हो गया बस इनका वो हो, इसे में वो थोड़ा लग जाएगा डिस्टर्बिंग। और इन्वेस्टिगेशन में भी ज़्यादा अलग अलग लोकेशंस पर ना जाना पड़े तो एक ही रूम में बैठ करके वो आपस में एक दूसरे के साथ चर्चा कर रहे हैं, वहाँ पर कोई ऐसे ज़्यादा फ्लैशबैक सीन्स वगैरह भी उन्होंने नहीं डाले, मतलब जैसे बहुत ही कम से कम बजट में उनको बस पूरा करके छोड़ देना हो, <laughs> जैसे ऐसे ही लग रहा था सीरियसली। चलिए बाकी तो मैंने बता ही दिया, पूरी फिल्म में Deepak Dobriyal उनका परफॉर्मेंस, यही एक पॉजिटिव बात थी, यही एक सिंगल पॉजिटिव बात थी पूरी फिल्म की। हाँ, तो मैं Sector 36 को दूंगा four out of ten stars. Parental guidance की कोई आवश्यकता नहीं है, बच्चों के साथ में तो ऑब्वियसली देखने जैसी फिल्म बिल्कुल भी नहीं है। आ, फिल्म में कोई सेक्स न्यूडिटी वगैरह नहीं है, परंतु सेक्सुअल वायलेंस का यहाँ पर उल्लेख किया गया है। जो सीरियल किलर है आ, उसके मामा उसके साथ में वो सेक्सुअल असॉल्ट का शिकार रहा है। आ, बाकी जिन मित्रों ने इस फिल्म को देखा है, आपका अनुभव कैसा रहा मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।